तो IPL2022 को मिल गई प्लेऑफ में पहुंचने वाली पहली टीम और वो है गुजरात टाइटंस, जिन्होंने लखनऊ को बासठ रनों से करारी शिकस्त देते हुए इस स्थान को हासिल कर लिया है। स्वागत है आपका ESPNcricinfo T twenty time out Hindi में और मेरे साथ इस पर चर्चा करने के लिए मौजूद हैं संजय मांजरेकर। संजय, जब 144 रन बनाया था गुजरात ने, शायद ही किसी ने सोचा होगा कि यह मुकाबला गुजरात अपने नाम कर लेगी, लेकिन क्या शानदार गेंदबाजी, ऐसा लगता है कि गेंदबाजों का गदर आज देखने को मिला। शमी, राशिद खान, साई किशोर, एक भी ऐसा गेंदबाज नहीं जिसका शायद नाम ना लिया जाए।
जी हाँ, लग रहा था कि स्कोर काफ़ी नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं लग रहा था कि 40-50 रन शॉर्ट है। ऐसा पिच नहीं था कि आप 200 करें और फिर सेफ महसूस करें, लेकिन 15-20 रन तो ज़रूर शॉर्ट थे क्योंकि पिच थोड़ा सा स्लो था। आपने देखा जब फास्ट बॉलर्स हिट कर रहे थे गेंद को, आवेश खान, जेसन होल्डर, तो धीमी आ रही थी गेंद। लेकिन जिस तरह से बाद में बॉलर्स ने काम आसान करके देखा, शमी ने अच्छी शुरुआत की, यश दयाल ने उसके बाद, और फिर राशिद खान तो बिल्कुल हावी हो गए। तो ये जो चल रहा है गुजरात टाइटंस का जो करिश्मा हम कहे पहले सीजन में, वो बिल्कुल इस क्रंच में मैच में भी आपको देखने को मिल गया।
बिल्कुल, और ये गेंदबाजों का स्कोर कार्ड ही दिखा रहा है जिसके तरफ संजय ने भी इशारा किया। संजय, इसमें राशिद खान ने तो चार विकेट ली, लेकिन मोहम्मद शमी का वो पहला स्पेल जो तीन ओवर का उन्होंने स्पेल किया, पावर प्ले के अंदर में सिर्फ पांच रन दिए, लाजवाब गेंदबाजी, लाजवाब स्विंग, क्या उसने पूरे तरीके से टोन सेट कर दिया?
जी बिल्कुल, क्योंकि तीन ओवर के उन्होंने केवल पांच रन दिए और सबसे जो क्वालिटी प्लेयर्स और सबसे खतरनाक प्लेयर्स जो है लखनऊ के, वो टॉप में है और वो है क्विंटन डिकॉक और केएल राहुल। और केएल राहुल को उन्होंने बांध के रखा। थोड़ा सोच के आए थे शायद केएल राहुल के एक लंबी पारी खेले, लेकिन शमी ने मजबूर किया उनको कि वो डिफेंसिव खेले। दो तीन बार ऑलमोस्ट बचे, बैट पैड बल्ले को लगकर गेंद स्टंप पे जा सकती थी, आ, वो तो उन्होंने किया, लेकिन कप्तानी की भी दाद देनी होगी क्योंकि अक्सर क्या होता है कि शमी दो ओवर करते हैं और फिर दो ओवर उनके बाद में डलाते हैं, इधर पंद्रह के समय पर या बीसवां ओवर, लेकिन इस बार उनको तीसरा ओवर दिया और वहां पर उन्होंने विकेट निकाला। और ये कॉम्बिनेशन मुझे सबसे अच्छा लगा है गुजरात टाइटंस का कि बॉलर्स को किस तरह से हार्दिक पांड्या यूज कर रहे हैं।
बिल्कुल, बात हार्दिक पांड्या की हो रही है। थोड़ा हम पीछे चलेंगे संजय और वहां से शुरू करते हैं। जब टॉस हुआ, टॉस के वक्त में पहले बल्लेबाजी करना, पिच को पढ़ना, कितना क्रेडिट देते हैं, क्योंकि सिर्फ हार्दिक पांड्या इकलौते कप्तान इस सीजन में अब तक नजर आए जिन्होंने रात के मैच में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी की है और उसका असर हमने देख भी लिया आज।
जब मैच पूना में होता है तो एक एडवांटेज मिल जाता है कि ड्यू फैक्टर कम आता है वहाँ पर, जो क्योंकि हाइट पे है शायद शहर, इसलिए कुछ वहाँ पर ड्यू कम आता है, ह्यूमिडिटी शायद कम होगी, तो वो एक एडवांटेज होता है। लेकिन के एल राहुल भी बहुत एक्सपीरियंस एक खिलाड़ी, एक कप्तान है, उन्होंने कहा कि अगर वो टॉस जीतते तो वो पहले गेंदबाजी करते, क्योंकि चेसिंग में बहुत ज़्यादा एडवांटेज होते हैं। एक चीज़ जो देखने को मिल गई कि जो पिच पहले हाफ में जैसा खेला उसी तरह सेकेंड हाफ में खेला, कुछ आसान नहीं हुआ, वहाँ पर थोड़ी सी मदद हो गई। लेकिन पहले बल्लेबाजी करना मुझे नहीं लगता कि बहुत ही एक अच्छा या गेम टर्निंग डिसीजन था, क्योंकि पहले गेंदबाजी करके केवल 140 ही रन बने थे। जिस तरह की गेंदबाजी बाद में हुई कि जहाँ पर बिल्कुल मौका नहीं मिला, ये खासियत आज के परफॉर्मेंस की।
अब अगर गुजरात की बल्लेबाजी की तरफ हम नजर डालें संजय, जिस पर एक के तमाम तरीके की आवाज उठ सकती है या ये कहा जा सकता है कि पिच खराब थी इसलिए बल्लेबाज ऐसा खेल रहे थे, वहां पर शुभमन गिल खड़े रहते हैं, तिरसठ नाबाद रन बनाते हैं, थोड़ी सी स्ट्राइक रेट कम रहती है, लेकिन जो आसपास उनके विकेट गिर रहा था उसका असर हो सकता है। मेरा सवाल सीधे आपसे, क्या पिच सही में ऐसी थी या फिर गुजरात के दूसरे बल्लेबाजों ने बल्लेबाजी अच्छी नहीं की?
दो तीन चीज़ें हैं। एक तो पिच फ्लैट नहीं था, बैटिंग आसान नहीं था, इसीलिए बाकी जो बल्लेबाज थे वो थोड़े स्ट्रगल कर रहे थे। और वो आज के मैच में अगर आप देखें तो एक बल्लेबाज कम भी अंदर गए थे, तेवतिया आ गए थे डेविड मिलर के बाद, तो ये शायद जानते थे शुभमन गिल की ये शायद हो सकता है, तो वहाँ पर मुझे लगता है एक उन्होंने ज़्यादा जिम्मेदारी दिखाई। लेकिन मेरा सिर्फ फोकस इस पे था शुभमन गिल के ऊपर कि क्या शुभमन गिल जिनकी काबिलियत इतनी है, इससे और बेहतर स्ट्राइक रेट से रन बनाते और या कुछ उसी समय अगर और ज़्यादा रन बनाते तो ये जो 15-20 रनों की जो कमी महसूस हुई वो शायद नहीं महसूस होती। तो शुभमन गिल की पारी मैं उस तरह से देखता हूँ कि क्लास प्लेयर है, लेकिन पूरी अगर पारी अगर आप एनालाइज करें तो एक जो गियर उनमें है, काबिलियत है, वो उन्होंने बिल्कुल यूज़ नहीं किया।
बिल्कुल, और दूसरी तरफ हम कहीं से भी क्रेडिट वैसे तो गुजरात के गेंदबाजों से नहीं ले सकते और लगातार हमने तारीफ भी की, लेकिन 145 जब लक्ष्य रहता है संजय, उस वक्त बल्लेबाज के दिमाग में क्या चल रहा होता है? क्या ये माना जाता है कि भाई रन कम है उस हिसाब से हम खेलें? कहां चूक हो गई लखनऊ से?
चूक तो बहुत हुई, दो तीन बहुत ही ख़राब बल्लेबाज आउट हुए। कृणाल पंड्या जिस तरह से आउट हुए, आयुष बदोनी जिस तरह से पिच के बिल्कुल हाफ इस मार्क पे पहुंच गए थे और वो आउट हो गए, जेसन होल्डर बिल्कुल पढ़ नहीं पाए, तो ये बहुत गंदी तरह से बल्लेबाज आउट हुए। लेकिन जो शुरुआत में हुआ, क्विंटन डिकॉक उनके एक अभी इम्पोर्टेंट प्लेयर बन गए, पिछले मैच में रन बनाए, जिस तरह से वो आउट हो गए, एक वो बड़ा झटका था। और के एल राहुल ने आठ रन किए सोलह गेंदों में, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है के एल राहुल ने फिर से वो एक एंकर रोल का जो उनके साथ हमेशा होता है कि के राहुल किस तरह से खेलना चाहिए, एंकर की तरह खेलना चाहिए और नॉर्मल फ्री अटैकिंग प्लेयर होना चाहिए। तो मेरी राय साफ है कि नॉर्मल नेचुरल गेम खेलना चाहिए और अगर पृथ्वी शॉ डेविड वार्नर को ये लक्ष्य आप देते तो वो बिल्कुल अलग तरीके से अप्रोच करते और वो मुझे लगता है एक सही अप्रोच है।
संजय, इससे पहले कि हम पॉइंट्स टेबल देखें और वो क्यों देखें गुजरात के बगल में, पहले हम ये भी आपसे जानना चाहेंगे कि प्लेयर ऑफ द जो मैच का खिताब है, प्लेयर ऑफ द मैच का खिताब वो दिया गया है शुभमन गिल को। क्या यहाँ पर गेंदबाज के साथ थोड़ी सी नाइंसाफी हो गई, क्योंकि आप मोहम्मद शमी का पहला तीन ओवर वाला बस्ट देखें, पांच रन, या चलिए चार विकेट राशिद खान ने लिए, बड़े इंपॉर्टेंट विकेट्स, क्या राशिद खान की तरफ जा सकते थे?
देखिए, जब पूरा मैच अगर आप देखते हैं ना तो इन्फ्लुएंस ये हो जाता है कि दूसरी टीम ने इतनी स्ट्रगल की इस पिच के ऊपर, तो कहीं ना कहीं ऐसी सोच होती है कि ऐसे पिच पर अगर एक टीम इतनी स्ट्रगल कर गई, वहाँ पर एक प्लेयर है जिन्होंने साठ रन बनाए और वो टीम जीत गई, तो वो खिताब उनको जाता है, बल्लेबाज को जाता है। लेकिन जब भी मैं कमेंट्री करता हूँ या मुझे मौका मिलता है player of the match decide करने का, तो मैं हाफ वे स्टेज का सोचता हूँ कि हाफ वे स्टेज पे क्या गुजरात टाइटंस को लगा कि वो बिल्कुल एक अच्छी स्थिति में है और मैच जीत सकते हैं, क्योंकि बल्लेबाजी बहुत अच्छी हो गई। जो होता है कि अगर आप 180 या 200 रन बनाते हो, फिर बल्लेबाज ने आपको एक विनिंग पोजीशन में डाला। यहाँ पर मुझे लगता है बॉलर ने उनको विनिंग पोजीशन में डाला और काम आसान किया, तो मैं किसी बॉलर को ढूंढता प्लेयर ऑफ द मैच.
तो संजय मांजरेकर का मैन ऑफ द मैच कौन होता अगर इस वक्त वहां पर आप रहते तो?
शायद राशिद खान, क्योंकि एक्चुअली मेन झटके दिए पहले यश दयाल ने और मोहम्मद शमी ने।
चलिए। चलिए, तो या राशिद खान होते प्लेयर ऑफ द मैच. और अब नजर डाल लेते हैं हम पॉइंट्स टेबल पर। पॉइंट्स टेबल में संजय इस वक्त क्यों लिखा गया है गुजरात के सामने, बहुत खुश होगी गुजरात की टीम, मैनेजमेंट, उनके सपोर्ट स्टाफ, लेकिन लखनऊ के पास भी मौके हैं, दो मैच है, एक मैच और जीतेंगे वो भी पहुंच जाएंगे। इस पॉइंट्स टेबल को देखने के बाद अब नीचे वाली टीम क्या सोच रही होगी संजय?
आ, मौके हैं सबको। आ, मेरी मैं हमेशा झुकूंगा जिस टीम के पास क्लास है, एक्सपीरियंस है, पेडिग्री है, तो दिल्ली कैपिटल्स मेरे दिमाग में हमेशा रहेगी टीम के जो क्या अच्छा खेल सकते हैं, तो देखते हैं उनका परफॉर्मेंस।
चलिए, फिलहाल यहां पर गुजरात पहली टीम बन चुकी है पहुंचने वाली प्लेऑफ्स में, नजर रखनी होगी अब आगे क्या होता है, और यहीं पर आपको सारे सवालों का जवाब भी मिल जाएगा रिव्यू के साथ, प्रीव्यू के साथ हम फिर हाजिर होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया संजय हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम बातचीत के लिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर होगी मुलाकात, दीजिए इजाजत।